हालो अच्छोले सीट दे गोश्टन कॉस्टन से इक्वेशन अब दे लाइन पारलेल तो दे लाइन 3X-4Y प्लस टो इकल टो जिरो एन पासिंग थो दो पॉइंट माइनस 2,3 ओप्शन है 3X-4Y इकल टो माइनस 18 3X-4Y इकल टो 2, 3X-4Y इकल टो 18, 3X-4Y इकल टो माइनस 12 इक्वेशन ओफ लाइन पारलेल टो AX-5Y प्लस C इकल टो 0 इस यह हो जाएगा हमारे पास क्या AX-5Y प्लस K इकल टो 0 तो X रहाएगा मल्टीपल सेम रहेगा के सिप कॉंस्टन चैंज होगा तो यहाँ पर देखे क्या है हमारे पास हमें फाइन करना है एक्वेशन ओफ लाइन पारलेल टो 3X-4Y प्लस 2 यह हो जाएगा हमारे पास इस इकल टो 3X-4Y प्लस K इकल टो 0 तो यह आजाएगा अब यहाँ पर यह जो लाइन है न यह किस से पास हो रही है पास हो रही है किस से माइनस 2,3 से तो माइनस 2,3 इसको साटिस्फाइग करेगा तो आजाएगा 3 इंटो माइनस 2 माइनस 4 इंटो 3 प्लस K इकल टो 0 तो यह कितना आगया माइनस 6, माइनस 12, माइनस 18 तो K की वैल्यू जो है वो किया जाएगी 18 अब इस वैल्यू को हम पूट करेंगे यहाँ पर तो जो रिक्वाइड एक्वेशन है वो हमारा हो जाएगा 3X माइनस 4Y प्लस 18 एकल टो 0 इसको हम लिख सकते हैं 3X माइनस 4Y एकल टो माइनस 18 तो यह आंसर आ रहा है ओप्शन A में ओके बच्चों I hope you understand well best of luck थेंक यू